कक्षा नौवीं हिंदी भाषा और साहित्य खंड से नदिया नरवा माँ तौरत हे गजल रचनाकार मुकुंद कौशल। मुकुंद कौशल देश के प्रतिष्ठित रचनाकार हुए हैं। वे छत्तीसगढ़ी, हिंदी, उर्दू, गुजराती इन भाषाओं में रचना करते थे। वे जाने माने गीतकार थे। उनकी रचना को हम जब देखते हैं तो उसमें जो बिंब विधान है वे बहुत ही महत्वपूर्ण हैं। मूलतः मुकुंद कौशल जी गुजराती परिवार से थे, उनकी मातृभाषा गुजराती थी, लेकिन वे समान रूप से छत्तीसगढ़ी, हिंदी और उर्दू में गज़लें कहते थे। मुकुंद कौशल जी का जन्म दुर्ग में 7 नवंबर 1947 को हुआ। उन्होंने लगभग 35 पुस्तकें लिखी, किंतु की रचनाओं में लालटेन को जलने दो, मोर गजल के उड़त परिवार, शब्द क्रांति, हमर भुइयां हमर आकाश, बिन पन्ही के पाँव और उपन्यास केरवस प्रमुख है। हमने हिंदी के पाठ्य पुस्तक में कविता के श्रृंखला में गज़ल को लिया है। गज़ल और कविता में कुछ भिन्नता है। इसकी आप पहले की पंक्ति आप देखेंगे, जिसको हम मतला कहते हैं, तो दोनों के काफिया उसमें मिलते हैं और आखिरी पंक्ति, आखिरी जो पद जिसको शेर भी कहते हैं, उसको मक्ता कहते हैं। उसमें रचनाकार अपना नाम जोड़ देते हैं। गज़ल और कविता में बहुत कुछ अंतर है। हम कविता में किसी कविता को लिखते हैं तो उसमें क्रमबद्ध रूप से विकास दिखता है, किंतु गज़ल, गज़ल में हम देखते हैं कि हर, हम हर पद में, पद का मतलब गज़ल में हम शेर कहते हैं, हर शेर में हम अलग-अलग भाव को रख सकते हैं, जैसे कि हम दोहे में रखते हैं। तो आज हम मुकुंद कौशल द्वारा रचित गज़ल नदिया नरवा मा तौरत है।
नदिया नरवा मा तौरत हे मनखे के विश्वास इहाँ, और पथरा पथरा मा लिखे है भुइयां के इतिहास इहाँ।
चलिए अब हम इस गज़ल के पहले पद अर्थात पहले शेर पर चर्चा करते हैं। पहला शेर देखिए, नदिया नरवा माँ तौरत है मनखे के विश्वास यहाँ, पथरा पथरा माँ लिखे है भुइयां के इतिहास यहाँ।
रचनाकार इस शेर के माध्यम से बहुत बड़ी बात कह दी है। छत्तीसगढ़िया लोगों की प्रकृति पर बात किया है, इसलिए वो कहते हैं नदिया नरवा मा तौरत है मनखे की विश्वास। यहाँ छत्तीसगढ़िया लोग, छत्तीसगढ़िया मनखे मनुष्य का विश्वास कितने विश्वासी हैं, बहुत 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 विश्वासी हैं। छत्तीसगढ़िया के विश्वास के बारे में रचनाकार कहते हैं कि ऐसे यहाँ का विश्वास ऐसा है जैसे नदी नाले में, नदिया नरवा अर्थात नाले, नाले में जैसे जल के ऊपर कुछ तैरता रहता है वो दिखता है, तो उसी प्रकार छत्तीसगढ़िया लोगों का विश्वास हमको दिखता है। वो हर किसी के ऊपर विश्वास करता है, किसी के ऊपर वो विश्वास नहीं करता। और पथरा पथरा मा लिखे है भुइयां के, इस भुइयां का, इस भूमि का इतिहास, छत्तीसगढ़ी विचारों का इतिहास, छत्तीसगढ़ी प्रांत का विश्वास और यहाँ का इतिहास जो कि हमको गौरव प्रदान करता है, उस गौरव को लिखता है रचनाकार। इसलिए कहता है पथरा पथरा मा लिखे है भुइयां के इतिहास। यहाँ, यहाँ का इतिहास पत्थरों पत्थरों पर लिखा हुआ है। यहाँ का इतिहास गोपनीय नहीं है। यहाँ के इतिहास को, यहाँ के सांस्कृतिक इतिहास को, यहाँ के भौगोलिक इतिहास को, यहाँ के सामाजिक इतिहास को हम यहाँ के लोगों के विश्वास में देख सकते हैं। इस प्रकार रचनाकार ने छत्तीसगढ़िया मन को टटोलने की कोशिश की है और उस पर अपनी बात इस ढंग से एक बिंब विधान के माध्यम से कहने का प्रयास किया है। मुकुंद कौशल जी की रचना में जो बिंब विधान है वह बहुत ही महत्वपूर्ण है।
तीपत भोमरा बरसत पानी के हम मन टकराहा अन, लइका मन संग खुडवा खेलत रहिथे बारा मास इहाँ।
आइए अब हम इसका दूसरा पद देखते हैं। तीपत भोमरा बरसत पानी के हम मन टकराहा अन, और लइका मन संग खुडवा खेले, लइका मन संग खुडवा खेलत रहिथे बारह मास यहाँ। बहुत बढ़िया, अ, पंक्ति, बहुत बढ़िया शेर गजलकार मुकुंद कौशल ने कहा है कि तीपत भोमरा बरसत पानी के हम मन टकराहन, हम छत्तीसगढ़िया लोग। तीपत भोमरा, कल भी भोमरा शब्द आया था, कल जब हम एक पाठ पढ़ रहे थे उसमें भी भोमरा शब्द आया था। तो तीपत भोमरा, भोमरा तीपा हुआ हो अर्थात धूल तप रहा हो, अर्थात तेज गर्मी पड़ रही हो, तीपत भोमरा बरसत पानी और पानी झमाझम बरस रहा हो, हम ऐसे विषम परिस्थिति का भी सामना करने के लिए टकराहा हैं, अर्थात अभ्यस्त हैं। टकराहा माने अभ्यस्त, उसका अभ्यस्त हैं। हमको ये गर्मी और बरसात हमको पीड़ा नहीं देती। ये ये हमारे साथी है। छत्तीसगढ़ वास्तव में कृषकों की भूमि है, किसानों की भूमि है। यहाँ कृषक रहते हैं और मेहनत कर किसान रहते हैं। तो मेहनत कर किसानों के लिए ये बरसात और ये गर्मी कोई प्रभाव नहीं डालता। हम इसके लिए, हम छत्तीसगढ़िया लोग इसके लिए अभ्यस्त हैं। तो तीपत भोमरा बरसत पानी के हम मन टकराहा हन, लइका मन संग खुडवा खेलत रहिथे बारो मास। यहाँ बारह मास, बारह मास माने बारह महीना लइका मन संग खुडवा खेलत, बच्चों के साथ खुडवा खेलते। खुडवा खेलना कबड्डी, जैसे कबड्डी खेलते हैं, बच्चों के साथ बारह महीना खेलते रहता है। बच्चे भी इससे अभ्यस्त हो गए हैं, बच्चे भी इससे प्रभावित नहीं होते हैं। ये बच्चे, ये बारह माह, ये एक वर्ष का बारह माह, चैत बैसाख जेठ आषाढ़ सावन भादो कुआर कार्तिक अगहन पूस माघ फागुन, ये बारह माह बच्चों के साथ खुडवा खेलता है, कबड्डी खेलता है। ऐसे हमको लगता है कि ये बारह माह बच्चों के साथ कबड्डी खेल रहा है। तो लइका मन के साथ, लइका मन के संग, बच्चों के संग, बच्चों के साथ खुडवा खेलते रहता है ये बारह मास।
पूस मांघ मा जाड़ जनावे, अंगरा कस बैसाख तपे, बइहा होके धमसा कूदे, सावन मा चौमास इहाँ।
पूस मांग माँ जाड़ जनावे, अंगरा कस बैसाख तपे। पूस मांग अर्थात जड़काले के दिन, जाड़े के दिन, पूस और मांग सबसे ठंड का महीना होता है, जाड़े का महीना होता है। तो पूस मांग माँ जाड़ जनावे, जाड़े का एहसास होता है। पूस मांग में, पूस और मांग के महीने में जाड़े का एहसास होता है। अंगरा कस बैसाख तपे, और मानो गर्मी का दिन बैसाख सबसे अधिक गर्म रहता है। बैसाख में अंगारे के जैसे अंगारे निकल रहे हो, अंगारा निकल रहा हो और वो तप रहा हो, और बइहा हो के धमसा कूदे सावन माँ चौमास। यहाँ चौमासा, बइहा होकर, पागल होकर, बइहा होकर अर्थात पागल होकर धमसा कूद रहा। धमसा कूदना अर्थात जोर जोर से कूदना, बिना लय बिना ताल के साथ कूदना को धमसा कूदना कहते हैं। पहले बच्चे लोग धम को कहते थे धमसा कूद रहे हो रे तुम लोग, अर्थात बिना लय ताल के तुम लोग कूद रहे हो। तो बइहा हो के धमसा कूदे सावन माँ चौमास, यहाँ चौमासा, चौमासा अर्थात बरसात के दिन, सावन के महीने में वर्षा, घनघोर वर्षा हो रही है। तो ऐसा लग रहा है कि सावन में जो, सावन की जो महीना, ये बरसात के महीने में जब वर्षा हो रही तो ऐसा लग रहा है कि पागल धमसा कूद रहा है, ऐसे एहसास हो रहा है। तो ये बहुत ही सुंदर इसमें रचनाकार ने प्रतीकों का अच्छा प्रयोग किया। धमसा कूदना एक प्रतीक, बहुत बढ़िया प्रतीक है। ऊपर के लाइन में आपने देखा खुडवा खेलना एक प्रतीक। तो ऐसे रचनाकार की विशेषता है कि वह प्रतीकों को, बिंबों को बहुत सुंदर ढंग से लेता है। अब आइए हम अगला शेर को पढ़ते हैं।
ए भुइयां के बात अलग हे, काय बतावं गुण एकर, बोहे रहिथे नान्हे नान्हे लइका मन आगास इहाँ।
ये भुइयां के बात अलग है, काय बतावों गुण एकर। ये भुइयां के अर्थात कौन से भुइयां? इस छत्तीसगढ़ की भुइयां, इस छत्तीसगढ़ की धरती की बात अलग है। छत्तीसगढ़ ही की भुइयां की, <clears throat> छत्तीसगढ़ की धरती की बात अलग है। कौन सी बात अलग है? इसके गुण को मैं क्या बताऊं, इतने गुण हैं। जैसे पहले पद में उन्होंने कहा कि विश्वासी होता है, ऐसे छत्तीसगढ़िया लोगों में या छत्तीसगढ़ की भुइयां में, छत्तीसगढ़ की धरती में कितने सारे गुण हैं। इस गुण का मैं किस किस तरह से बखान करूं, कैसे बखान करूं, क्या बखान करूं, इतने सारे गुण हैं। और बोहे रही थे नान्हे नान्हे लइका मन आगास यहाँ। कितना बढ़िया कहा है रचनाकार ने कि बोहे रही थे नान्हे नान्हे लइका मन आगास यहाँ। यहाँ के बच्चे बच्चे आगास को, आगास माने आकाश, आकाश को बोहे रहते हैं, उठाए रहते हैं। बोहना, ऐसे बोहना, सिर पे रखना, सिर पे रखे रहते हैं। आकाश को सिर पे रखना अर्थात चुनौती भरा कार्य। चुनौती भरा कार्य करने के लिए यहाँ के छोटे छोटे बच्चे तैयार रहते हैं। रचनाकार कितनी सुंदर बात कह दी।
कि यहाँ के छोटे छोटे बच्चे भी, हम बड़ों की बात तो करते हैं, बड़ों में तो बहुत सारी बातें हैं, किंतु यहाँ के छोटे छोटे बच्चों में वही बात है। यहाँ के छोटे छोटे बच्चे बड़े से बड़े चुनौती को लेने के लिए तैयार रहते हैं, कठिनाई भरे कार्य को भी करने के लिए तैयार रहते हैं, ये रचनाकार कहते हैं। अब हम अगला पद देखते हैं।
पीरा फींजे जिनगानी के धुर घुपटे अंधियारी माँ, हितवाई के दिया करथे अंतस मा प्रकाश इहाँ।
पीरा फींजे जिनगानी के घुर घुपटे अंधियारी माँ, पीरा फीजे अंधियारी के धुर घुपटे अंधियारी माँ। बहुत ही प्रतीकात्मक ढंग से बात कही है। पीरा फींजे जिनगानी के, जिनगानी जिंदगी के, पीरा अर्थात पीड़ा, फींजे अर्थात भींगा हुआ, पीड़ा जिंदगी में भींगा हुआ है। कैसे भींगा हुआ है? ऐसा भींगा हुआ है मानो धुर घुपटे अंधियारी माँ, अंधियारी रात हो। और कैसे अंधियारी रात? एकदम घनघोर अंधियारी रात हो, ऐसे लग रहा है। पीड़ा हमारे ज़िंदगी में पीड़ा ऐसे भीगा हुआ है कि मानो वह बड़े गहन गहन अंधियारी रात है। और हितवाई के दिया करथे अंतस माँ प्रकाश यहाँ। ये लाइन बहुत ही महत्वपूर्ण लाइन, हितवाई के दिया करथे, हितवाई हित चाहने वालों का दिया, हितवाई का दिया, हित हितवाई जो हमारे हित करते हैं, जो हमारे हितैषी हैं, हितैषी का दिया करते, जो हित चाहते हैं उसका प्रकाश कहाँ होता है? अंतस में होता है। हमारे भीतर अंतस में प्रकाश करता है, बाहर प्रकाश नहीं करता, भीतर प्रकाश करता है। देखिए गंभीर बात, हृदय की बात, गहनता की बात, चिंतन की बात, छत्तीसगढ़ियों के गुण को बताने वाली बात कि जो हित चाहने वाले हैं, हित चाहने वाली दिया, हित रूपे दिया, हितकारी दिया, जैसे अंतस में प्रकाश करते हैं, वैसे ही हितयाई के दिया, हितवाई के दिया अंतस में प्रकाश फैलाता है, ये रचनाकार कहता है। चले अब हम अगला पद देखते हैं।
ए ममियारो राम लखन के बानासुर के राज इही, राम लखन सीता आइन है पहुना बन के खास यहाँ।
बहुत सुंदर पद देखिए। ये ममियारो राम लखन के बानासुर के राज ही, राम लखन सीता आइन है पहुना बन के खास यहाँ। देखिए, इस पंक्ति में छत्तीसगढ़ के इतिहास को बता दिया है। छत्तीसगढ़ का इतिहास क्या कहता है? ये ममियारो राम लखन के कौशल प्रांत राम लखन के ममियारो है। कौशल्या माता, पहले छत्तीसगढ़ को कौशल प्रदेश कहते थे, कौशल का क्षेत्र। कौशल्या नाम, राम की माता का नाम कौशल्या क्यों पड़ा? क्योंकि वो कौशल से गई थी, कौशल प्रांत से। ये छत्तीसगढ़ का प्रांत तो कौशल प्रांत कहते हैं, यहाँ से गई हुई थी, इसलिए उसका नाम कौशल्या था। आज भी गांव में महिलाओं को उनके नाम से नहीं बुलाते, वो जहाँ से आई रहती है, जहाँ उनका मायके होता है, वहाँ के नाम से बुलाते हैं। कैसे वो भटगहीन, ऐसे कोई भाठा गांव आई है तो उसको कैसे वो भटगहीन ऐसे कह देते हैं। तो देखिए, ये, ये वास्तव में एक बड़ी बात होती है। तो ये ममियारो राम लखन के बानासुर के राज यहाँ, यह छत्तीसगढ़, यह कौशल प्रदेश राम और लक्ष्मण के ममियारो है, अर्थात मामा गांव है, उनके ननिहाल है। और बानासुर के राज ही, और यही छत्तीसगढ़ बाणासुर नामक रक-, राक्षस था, उसका भी यही राज्य था। बाणासुर कौन था? एक ऐसा राक्षस था जिसका पताल का राजा था, उसको सहस्त्र बाहु कहते हैं। उनका कृष्ण भगवान से युद्ध हुआ तो कृष्ण भगवान ने उनके दो हाथ रखकर शेष हाथ को काट दिए। तो ये ममियारो राम लखन के बानासुर के राज ही, राम लखन सीता आइन बन के पहुना खास यहाँ। राम और लखन माता सीता के साथ पहुना बन के आइन, पहुना बन के, पहुना अर्थात हमारे मेहमान, हमारे मेहमान बन के आए। कब आए? जब आए जब भगवान राम को चौदह वर्ष का वनवास हुआ। उस समय बहुत लंबे समय तक दंडकारण्य में वो निवास किए, इस छत्तीसगढ़ प्रांत में बहुत लंबे समय तक निवास किए। तो वे हमारे खास मेहमान बन के आए थे। रचनाकार कहते हैं राम लखन सीता आइन पहुना बन के खास यहाँ, हमारे खास पहुना बन के, खास पहुना माने मेहमान, खास मेहमान बन के आए। तो चले अब अगला पद देखते हैं।
हर चौका के कोंटा तक मा माढ़े हे देवता धामी, कौशल इहिचे गंगा मैया अउ पावे कैलाश इहाँ।
हर चौका ले कोंटा तक मा माढ़े हे देवता धामी। जो बच्चे गांव में रहते हैं इस बात को समझेंगे, और मैं शहर में रहने वाले बच्चों से आग्रह करूंगा कि वो गांव जाकर देखें, इस पद को समझना है तो। हर चौका ले कोंटा तक माँ माढ़े हे देवता धामी, और कौशल इहिचे गंगा मैया औ पाबे कैलाश यहाँ। कोंटा कोंटा कोंटा, चौका चौका, अर्थात चौक चौक में, कोंटा कोंटा, किनारे किनारे में, हर जगह यहाँ आपको देवता धामी मिल जाएंगे। कहीं एक पत्थर रख देते हैं लोग और उसमें सिंदूर लगा देते हैं, वो हनुमान बन जाता है। जब गांव में कहीं पर घुमियारीन माई है, कहीं पे शीतला माई है, कहीं पे हनुमान है, कहीं पे सहाड़ा है, कहीं पे गौरा चावरा है, कहीं पे भगत बाबा है, कहीं पर और कोई देवता है, तो जगह जगह यहाँ स्थान स्थान पे कोंटा कोंटा, कोंटा किसको कहते हैं? किनारे को, माने स्थान स्थान पे। कह-, कवि का कहने का मतलब ये है, यहाँ हर चौक चौराहे में आपको और हर कोंटे कोंटे में हर स्थान पे आपको यहाँ देवता धाम मिल जाएंगे। इतने आस्तिक लोग हैं। ये कहने का अभिप्राय यह है कि छत्तीसगढ़ के निवासी इतने आस्तिक हैं और इतना ही वे अपने देवता धामी का, अपने देवों का सम्मान करते हैं, उनकी पूजा अर्चना करते हैं। और कौशल इहिचे, देखिए ये आखिरी पद, जैसे कि मैंने पहले बताया, आखिरी पद में रचनाकार ने अपने नाम कौशल, मुकुंद कौशल, तो कौशल को ला दिया। और कौशल ईंचे गंगा मैया औ पाबे कैलाश यहाँ। कौशल, तुम यहाँ छत्तीसगढ़ में क्या पाओगे? गंगा मैया पाओगे। हमारे यहाँ राजिम को छत्तीसगढ़ का गंगा, छत्तीसगढ़ का प्रयाग, प्रयाग कहते हैं, गंगा कहते हैं छत्तीसगढ़ का। तो यहाँ तुम गंगा भी पाओगे और तुम कैलाश भी यहाँ देख सकते हो। यहाँ के छोटे-छोटे पर्वत को उन्होंने कैलाश की उपमा दी। तो इस प्रकार रचनाकार ने इस गजल के माध्यम से छत्तीसगढ़ की विशेषता को, छत्तीसगढ़ की खासियत को, छत्तीसगढ़ में यहाँ के जनजीवन के चरित्र को, यहाँ के लोगों के धैर्य को, यहाँ के लोगों के विश्वास को बेहतरीन ढंग से परिभाषित करने की कोशिश की है। और इस कविता में उन्होंने इसलिए सुंदर ढंग से बिंबों का, सुंदर ढंग से प्रतीकों का प्रयोग करके अपनी बात सुंदर ढंग से कहने का प्रयास किया है। चलिए अब हम इस पाठ के प्रश्नोत्तर को देखते हैं। पहला प्रश्न है, नदिया नरवा माँ तौरत हे मनखे के विश्वास यहाँ।
इस पंक्ति के माध्यम से कवि क्या कहना चाहता है? तो इस पंक्ति के माध्यम से कवि कहना चाहता है कि छत्तीसगढ़ के आम लोग बहुत विश्वासी होते हैं। जिस प्रकार नदी नाले में कोई भी वस्तु तैरता है तो ऊपर ऊपर दिखता है, उसी प्रकार छत्तीसगढ़िया लोगों का विश्वास ऊपर ऊपर से देखा जा सकता है, अर्थात अत्यधिक विश्वासी होते हैं। वे सब पर विश्वास करते हैं, कभी किसी पर अविश्वास नहीं करते। दूसरा प्रश्न है, तीपत भोमरा बरसत पानी के हमन टकराहन। छत्तीसगढ़ के लोगों की कौन सी विशेषता को इस पंक्ति में दर्शाया गया है? तीपत भोमरा बरसत पानी के हमन टकराहन हन, इसका सीधा अर्थ है छत्तीसगढ़िया लोग सुख दुख सबको सहने की क्षमता रखते हैं, अर्थात अभ्यस्त हैं। हम गर्मी को सहने के लिए भी अभ्यस्त हैं तो बरसात को भी सहने के लिए हम समर्थ हैं और अभ्यस्त हैं। तो हम सभी परिस्थितियों को सहने के लिए, छत्तीसगढ़िया लोग सभी परिस्थिति को सहने के लिए अभ्यस्त होते हैं। इस पंक्ति में कवि छत्तीसगढ़ के लोगों की सहनशीलता संबंधी विशेषता को बताने की कोशिश की है। अगला प्रश्न है, लइका मन आगास बोहे है, लइका मन आगास बोहे रहिथे, इसका क्या अर्थ है? इसका अर्थ है कि यहाँ के बच्चे बच्चे भी समर्थ हैं। आकाश बोहना अर्थात कठिन कार्य कर सकना। तो यहाँ छत्तीसगढ़ के बच्चे बच्चे कठिन से कठिन कार्य को करने के लिए तत्पर होते हैं और सक्षम हैं। इस पंक्ति का अर्थ कवि ने यह बताया है। अगला प्रश्न हम लेते हैं, कवि हर छत्तीसगढ़ ला राम लखन के ममियारो कौन आधार में कहे? तो हम जानते हैं छत्तीसगढ़ को कौशल प्रदेश कहा जाता था और कौशल प्रदेश के से जाने के कारण माँ कौशल्या का नाम कौशल्या क्यों पड़ा? क्योंकि उनका मैके कौशल प्रदेश था, इसलिए उनको कौशल्या कहते हैं। तो इसीलिए छत्तीसगढ़ को राम लखन का ममियारो कहा जाता है, क्योंकि माता कौशल्या का मैका था यह। इसीलिए जब माँ माँ का मैका अर्थात बच्चों का ममियारो, माने मामा का गांव। तो छत्तीसगढ़ राम लखन का मामा का गांव इस आधार पर हुआ क्योंकि उनकी माता छत्तीसगढ़ से अर्थात कौशल प्रांत से गई हुई है। इसमें हम लोगों ने ये भी देखते हैं कि छत्तीसगढ़ में जब बात करते हैं, छत्तीसगढ़ में राम तत्व हो, तो इसीलिए हमारे छत्तीसगढ़ के लोग अपने भांजे को प्रणाम करते हैं। वो इसीलिए कि छत्तीसगढ़ राम लखन हमारे आराध्य हुए, तो हम उनका प्रणाम करते हैं, तो इसलिए हम अपने भांजों का भी प्रणाम करते हैं। तो ये इसका अर्थ है कि माता कौशल्या छत्तीसगढ़ की बेटी थी और उनका कौशल प्रदेश मायका था।